अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाऊंगी बहुत ही टेस्टी सालन जो कि बहुत कम मेहनत में पाए का मज़ा देता है। बहुत ही मज़े का ये बनकर तैयार होता है। ये है haddiyon ka salan और स्पेशली विंटर सीज़न में ये सालन बहुत ही अच्छा लगता है, तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि इस सालन को हम Nalli और हड्डी से बनाएंगे तो ये हेल्थ वाइज भी बहुत अच्छा होता है, इसमें कैल्शियम बहुत अच्छा होता है। तो इस सालन को बनाना शुरू करते हैं। इससे पहले मैंने बोंग की रेसिपी भी शेयर करी थी, वो भी चैनल पे अवेलेबल है, चाहें तो उस पर विज़िट कर सकते हैं। तो इसके लिए मैंने डेढ़ किलो हड्डियाँ और नल्लियाँ लिए हैं, जिसमें कि तीन नल्लियाँ हैं जिनको धोकर अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। अब इन हड्डियों को हम कुकर में गलाएंगे। तो इसके लिए हमने हड्डियों को कुकर में डाल लिया है और अब इसमें हम इतना पानी डालेंगे जिससे कि जो ये हड्डियाँ हैं वो अच्छी तरह से डिप हो जाएं। बेसिकली हमें इसकी यखनी तैयार करनी है। तो इसमें हमने एक बड़ी प्याज रफली काट ली है, आठ से दस लहसुन की कलियाँ ली हैं जिसको छील लिया है और दो इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है जिसको हमने छील कर कट कर लिया है। और कुछ ये गरम मसाले हैं साबुत ये लिए हैं और चार से पाँच में लाल मिर्च ली है, दो हमने तेज़ पत्ते लिए हैं। तो इन सभी चीज़ों को हम हड्डियों में ऐड कर देंगे। और ये हमने यहाँ पर एक चम्मच सौंफ और एक चम्मच साबुत धनिया लिया है, उसको भी डालेंगे और टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। तो सौंफ और धनिया का हमने एक बैग तैयार कर लिया है, जिससे कि जो खाने में ये मुंह में आते हैं तो अच्छे नहीं लगते। ये एक बैग बनाकर डाल देंगे, बाद में जब यखनी तैयार हो जाएगी तो वो बैग निकाल देंगे। तो हाई फ्लेम पर हमने एक विसिल ले ली है और उसके बाद लो फ्लेम पर इसको हम पचास मिनट के लिए कुक करेंगे, जिससे कि हड्डियाँ बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगी। जब तक यखनी तैयार हुई है, अब हम इसका मसाला तैयार करते हैं। तो एक पॉट में हमने आधा कप मस्टर्ड ऑयल लिया है, उसको गर्म कर लिया है अच्छी तरह से। अब उसमें कुछ खड़े गरम मसाले डाले हैं और उसके बाद एक मीडियम साइज़ की प्याज को हमने बारीक कट कर लिया है। अब इन स्लाइस को हम गोल्डन फ्राई कर लेंगे। उसके बाद यहाँ हमने तीन चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है और इस पेस्ट को हमें कच्ची महक निकलने तक के लिए एक मिनट के लिए भूनना है। इसके बाद हमने एक बड़ी साइज़ की प्याज ली है जिसका हमने फ़ाइन पेस्ट बना लिया है। तो अब इस प्याज के पेस्ट को हमें भूनना है जब तक कि जो प्याज की कच्ची खुशबू होती है वो चली नहीं जाती और इसका कलर थोड़ा लाइट ब्राउन नहीं हो जाता। जब प्याज भुन जाएगी तो इसमें हम पाउडर मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच कश्मीरी मिर्च, क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर और दो चम्मच धनिया पाउडर ऐड करा है। आप मिर्चें अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने अभी नमक ऐड नहीं करा है क्योंकि नमक हमने यखनी में डाला था, तो आगे हम चेक करके डालेंगे। तो ये मसाला जले नहीं तो इसके लिए थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। पानी के साथ इसको भूनेंगे।
धनिया की कच्ची खुशबू जाने तक हम इसको भूनेंगे। अब ये मसाला भुन रहा है तो इतने में जो गोश्त है वो अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है, जो हड्डियां हैं वो गल चुकी हैं। तो चेक कर लेंगे, अगर लगता है कि ये हड्डियां गली नहीं हैं तो थोड़ा और कुक कर लेंगे। वैसे पचास मिनट सफिशिएंट है। अब इसमें से हमने जो सौंफ की बैग थी वो हटा दी है। अब यहाँ पे मसाला भी भुन चुका है, इसमें से तेल अलग हो गया है, तो इसका मतलब ये है कि मसाला बिल्कुल तैयार है। अब इसमें हम दही डालकर भुनेंगे। तो यहाँ मैंने दो चम्मच दही डाली है। दही बहुत खट्टी नहीं होनी चाहिए, फ्रेश दही का इस्तेमाल करें। तो यहाँ दही के साथ इस मसाले को भूनते हैं।
जब दही ऐड करें तो गैस की फ्लेम मीडियम होनी चाहिए,
वरना तो दही कर्डल हो जाएगा। अब यहाँ दही भी ड्राई हो चुका है, तेल ऊपर हो आ चुका है। तो अब ये मसाला तैयार है। अब इस मसाले को हम कुकर में ऐड कर देंगे जो हमने हड्डियाँ गला कर रखी थी। अब इसको मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम को ऑन करके इसको हम बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे। जितना यहाँ पे ग्रेवी पकेगी, जितना ये पकता जाएगा लो फ्लेम पर, उतना ही अच्छा इसमें टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर अब हम खुशबू के लिए गरम मसाला पाउडर ऐड कर, करेंगे। आधा टीस्पून हमने गरम मसाला पाउडर ऐड करा है। अब यहाँ चखकर हम नमक ऐड करेंगे, क्योंकि नमक सिर्फ हमने यखनी में डाला था, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करें। मैंने यहाँ पर हाफ़ टी स्पून के करीब नमक डाला है। इसको हम ढककर कुक होने देते हैं बीस मिनट के लिए। तो यहाँ पे मैंने अब पाँच से छः हरी मिर्चें बारीक कट कर ली हैं और एक अदरक का टुकड़ा हमने कट कर लिया है, तो वो यहाँ ऐड कर देंगे। तो बस अभी सालन बनकर तैयार है। तो गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। और खुशबू के लिए यहाँ पे मैंने केवड़ा एसेंस का इस्तेमाल करा है। चार से पाँच ड्रॉप केवड़ा एसेंस की डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। अगर शोरबा पतला लगता है तो इसको और पकाकर गाढ़ा कर लें, और अगर गाढ़ा लगता है तो इसमें बॉयल वाटर ऐड कर दें। इसको अपने टेस्ट के हिसाब से बैलेंस कर लें। तो इस तरह से Nalli का और हड्डी का ये सालन बनकर तैयार होता है, जो बिल्कुल पाए का मज़ा देता है। स्पेशली विंटर सीज़न में ये बहुत ही अच्छा लगता है, तो आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। I hope कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आती है तो इसको लाइक दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। दुआ में मुझे याद रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।